पालन, पोसन अने रक्षण करवानू कारिय करी रही छे साथो साथ मानव सेवानू जे कारिय छे गव मुत्र पंच गव्य आधारित मानव जीवन माटेनी जे अउसदियोनू निर्मान छेला एक्विस वर्स्ती स्रीजी गव्य साथ द्वरा करवाम आवी रही छे संस्ता द्वरा छेला विस वर्स्मा साथ लाख दर्दियोनू गव आरोग्य वर्दान प्राप्त करवा माटेनों स्रेई स्रीजी गव्य साथ ने जाई छे छेला विस वर्समा गव साथ द्वरा एक्सो अड़ालिस रोगों उपर पंच गविय एटले के गोबर, गोवमुत्र, गाई नू दूद, गाई ना दूद नू दै और गाई नू गी आ पंच गविय द्वरा एक्सो अड़ालिस रोगों नू निवाराण संस्ता द्वरा करवा माई वुच किड्नी फेलियोर, कैंसर, दरेक प्रकारना चामडीना रोगों एवा अलग अलग रोगों के जे रोगों थी दर्दी अने दर्दी नू कुटुम परिसान थे गया होई, ठाकी गया होई, हारी गया होई, एवा संजोगों मा जियां बद्दी पथी ओना काम पूरा थाई न तियां काव थेरापी चालू थाई गाई मातानी गव मुत्र थेरापी अने मारा अनुभवे हूं अपने जनावू तो अनेको परिवारों क्रोनिक डिसिस्ती बिलकुल तन मन अने धन्ती गसाई गया होई, एवा परिवारों ने जियारे गाई माताना असिरवाद प्राप्त थाई जे ए परिवार नी जे आरे खुशी अमने मानवा माणे चे त्यारे अमने अम्ताई चे गाई माता मते कदाच सो जन्मो कुर्बान करी दईए तो पर ओचा पड़ अभी आ गाई माताना पवित्र प्रांगण मा मानुघर एटले आपड़ू आंगनू आजे अपने मानी घरे श्रीमद भागवत सत्संग श्री वल्लब ना मुखे सांबड़वा माते एकत्र थे आछिए त्यारे हुए मानी सकू के दुनिया मा आप बजा थी भागवत सारी कोई न होई सके विशेश श्री जी गुवसाडा शेला घणा वर्सो थी गाई आधारित कुरूसी अपना खेडूतो जे खेती करे जे एनी अंदर रासाइनिक खातरो अने रासाइनिक जन्तु ना सकोनो जे उप्योग विशेश रूपे करता थी जे एने रोकी अने गौव मुत्र ने गौबर आधारित सजीव खेती करवा माटे स्रीजी गुवसाडा शेला एक दाईखाती सतत प्रयत नसिल रही जे आजे एक एउँ परिणाम देखाई रही जे एक एउँ सरस परिणाम देखाई रही जे के हवे अपना खेडूत मित्रो गाय आधारित गौव मुत्र ने गौबर आधारित खेती करवा माटे तत्पर सेया जे रासाइनिक जन्तुनासको थी बनती खाध्याची जो जेमा अनाज, फ़ोड, फूल, सागबाजी एना उप्योगो थी शरीरमा अनेक प्रकारना रोगो प्रजवलित थाई जे ज्यारे अपनी देशी अने गीर गाईनी उलादना गौबर आणे गौव मुत्र माथी बनतु खातर, खाध अने जन्तुनासक दवावो थी जे फ़ोड, फूल अनाज अने सागबाजी उत्पन थाई जे एक खरेकर अपना माटे दवारूप सिद्ध थाई जे एक तंदूरस्ती बक्षनार अउसदो तरीके सिद्ध थाई जे एकज खोराक जे अपने खाय याने सरीर्मा रोग उत्पन करे सरीर्म नहीं अंदर एक उपद्र उभो करे एनी साबे आज खोराक अपना सरीर्मा एक कोसर नो जबर्जस काम करे जे एकले स्रीजी गउसाला नो एक नम्र प्रयास रही हो जे के आपना सवराश गुजराद ने भारतना खेडूतो फरीती सजीव करता खेती करता थाई अने ए अनू संधाने आउती काले 24 तारीक सवरे 9 थी बपोरे बार सुधी एक खेडूत सिबीर नू आयोजन करवा मायू जे एक खेडूत त्री सेकर जमिन दरावता होई एना खेतर मां के एना घरे एक गाई होई तो बिलकुल जीरो बजेट खेडूत एक गाई पंचोतेर विगा जमिन ने पोसे छे आज गोबर ने गोवमुत्र नी एवडी ताकाच छे के जेनी पासे खेती न थी अने घरे एकज गाई राखे तो इना गोबर ने गोवमुत्र ने दूध मां थी छो व्यकति दा कुटुम नो निभाओ एक गं सूचारू रिते करी सके आपने गाई माता ने बुली जिया ची गाई माता attainा गुणों ने बुली जिया ची एने फरिती याद करवां माते फरिती गोवमहिमा वदारवा माते आजि आपने आ श्रीमत भागवत सपता मा बेगा अग्षाद श्री वल्लबना श्री मुखे गउ मैतम साथे नी भागवत कता नो रस्पान करवानो जे लावो मेडो छे वैश्णों जनों एक एक परिवार आ सेवा यगनमा जोडाए येवी कायम माटे आप प्रयास कर सो कायम माटे गउसेवामा जोडाएला रेशो एवी हार्दिक अपिल करू छू स्रीजी गउसाडा छेला दाइका थी राजकोर सहेर तेमज आजुबाजुना विस्तार नी तमाम स्कूलो ना विद्यार्थियो गउसाडा नी मुलाकाते आवे एनी उमर ना प्रमाण मा अमेने गउ माइतम गउ विजनान समझावानो एक नम्र प्रयास एकला माटे करिये छिए के बचपन थी जो आ संसकारों अपना बाढकों नी अंदर आवी जासे तो ए युवान थासे ने त्यारे एन नहीं समझावू पड़े के तारे गाय माता न जाओ उजये अपनों बाढक मारी पासे घणा दर्दियों एनि मम्मियों बाढकों नी मम्मियों ए भी फर्याद करती होई जे को मारू बाढक खातू न थी अले हुए ने पुछू ना दिक्रा ने पुछू के दिक्री ने पुछू के बटा तहने सूं भावे तो के मने पी पीजा भावे त्यारे हूं एना माबाप ने प्रस्ना करू कि आने जन्मदारन करी समझनों थियो बोलतों थियो त्यारे एने पीजा माई गो तो तमें एने पीजा खू रही गो तमें घरे ठाकोरजी नी सेवाव पद्राओ छो कानूडाने रोज नौडावी दौडावी बेसाडी अन्य सूँ आपो छो माखान अने मिश्री धरो छो पछी तमने जे योगिय लागे तमारी जेहनु कुड़ता हो ये वू बद्धु धरो छो पड़ माखान ने मिश्री पेला धरो छो काराण के त्रस्ट्र ने प्री ये माखान छो तो पछी तमारा बाड़क ने तमें चीज ने पनीर ने पीजा ने ब्रेड हूं काम खोगरा ओचो मने इन अधी हम जादू ठाकोर जी नी सेवा छे ठाकोर जी ने सुबावे छे तो पर तमारा बाड़क ने अकच्रों शुकाम खुगरा वो चो मनने आव अष्टू अजीम अगज मान थी उतरतू ठाकोर जी ने जे धरिये चीए एज वस्तु आपना बाड़क ने दूद रोटलों ने माखण नो जो सवार्ण मा नास्तों करावा मा आउसन है तो एक ए व्रद्धास्रम ने क्यारे जरूर नी पड़े स्रीजी गुशाड़ा आजे साड़ा साथ लाख परिवारों सुधी पोची जे कारण के स्रीजी गुशाड़ा ना दर्दियों नी संत्या विश्वबर्मा साड़ा साथ लाख नी जे एक एक दर्दी अने इना घरना ने संपून नेगेटिविटी माथी बार काड़ी आखा परिवार ने पोजीटिव करी एने आहार विहार एनी बिमारी खुराकना फेरफासी चकई दिते थाई अने एक घर कायम माटे प्रभु में बने सुखी बने एओ क्रयास श्री जी गोउसाडा छेला 20 वरस्ति करी रही चे श्रीमत बल्लपकूर्णा आसिरवाद गाई माताना आसिरवाद अने श्री ठाकोर्जी नी कृपा आ काड़िय माटे हमने सतत जागरूत राके चे अने 24 कलाक मां थी 20 कलाक पन टूका पड़े चे अनने अमेंग जियी जिए चे 24 कलाक मां थी 40 30 कलाक हमें गाई मातानू काम करी सक्य़ और समाज ने एक गोगिय अ मार 파भी सक्य़ जीए वूई चीए जीए कि 24 गलाक मां थी साड़ी 23 गलाक हमें गाय मातानू काम करी सक्कियाने समाज ने एक योगिय मार गापी सक्किया आप सवना आसिर्वाद माटेज फरीती नमर अनुरोद करूछू के गाय माताना आंगने आप सव पदैरा छो हमने हजू आप सव वेश्णव जनोय वा आसिर्वाद आपो के हमें 24 गलाक मां 30 गलाक नू गाय मातानू काम करी सक्किया हजू स्रीजी गौवसाड़ा नी जेजे आपना आसिर्वाद थी एक नमर तमन्ना छे के गुजरात सरकार और भारत सरकार एक विशाई गाय आधारित और पंच गौविया आधारित बच्मन तीज बाड़कों ने मड़े एवी अमारी सवनी लागणी छे अत्रे सहरना अन्ने को दिगज्यो गौवसेवकों हाजर छे अमारी आप बावनाने पुष्टी मड़े एवो आप सव प्रयास कर सो एवा सव अमने आसिर्वाद आप सो हूँ क्यारेक थोड़ोक ओहम लागे पंड हूँ भारंबार मारासी बोलाई जाई छे के श्रीजी गौवसाडा गौवसेवानू तो कारिय करेज छे गौव मुत्र चिकित्सा थकी मानव सेवानू कारिय अमने खुद्रती दिते प्राप्त थिऊ छे अने गौवसाडा द्वारा जे गौवसाडव अमना जेजे ये जमागना करी के गौवसाडव निर्मित साबू, सेंपू, फिनाईल, अगरबती एवी 25 प्रोड़क आप स्रीनिक रुपा थी गौवसाडव माह में बनाविये छिये घर घर नी अंदर गौवसत्व वपराई एक एक व्यक्ति ये वो आगरह राके के भी मरे साबू थी नाविये तो गाईना पंच गवियो मां थी बनेलो साबू थे एना थी नाविये करांड के एक साबू नी अंदर गाई मताना तमाम गवियो मने प्राप्त थाई करांड के केमिकल युक्त साबू के पसू चर्भी थी बनेला साबू थी नाई और हूं मारा प्रबूनी सेवा मा बेशू तो मारा प्रबू मारो स्विकारज नहीं करें पसुचर भी थी बनेला सेंपू थी मारू माथू दोईस तो मारी बुद्धी ने सूथ से तो गव मुत्रमा थी बनेलू सेंपू एना थी उम मारा माथा ने मारा वाण ने दोईस ने तो मारी बुद्धी ने पन सांती मर से ने मननी पन सांती मर से त्रीजी सौथी महत्वनी वाते छे के गउसत्वना वपरास्ती आ देशनू करोडों अपजो रुप्यानू उन्डियामन बचावी औने आप लोकों खुद्रती दिते देशनी सेवा माँ पर जोड़ाई सको तो स्रीजी गउसाडा ने गउसेवा मानवसेवा अने देशसेवा त्रिवेणी संगम प्राप्त थियों छे ए साकसात स्री ठाकोर जी नो आया वास छे ने यह हवा त्रण-्रण सेवानाकार यहा संस्ता करी रही छे एक संगम हुबो था यह जे साकसात स्री प्रभू नो जे इसवनो साकसात कार जने अपने कही है यह वो अनेकों साकसात कार आग भुमे में आमने महीडा छे इनी जो वात करवा बेशिये ले तो साथ दीवस भीजा लागा पर हुँ एटलू चो कस कई से के जियां गाई माता रो वास्थे त्यां आपड़ो कन्यों हाजरा हजुर अच्छे इन्हें गोत्वा माटे 4000 किलोमीटर जात्रा करवानी गाई मातानी पासे जे रोज जाईने इने 4000 किलोमीटर छेटे जेने भगवान ने गोत्वानी को कोई जरूरियात क्यारे रेती नती है कि सवथी अगत्यनिवाद स्री जी गुवसाड़ा आजे आस्तरे जो पोची छे तो एमा अमारा सात्विक दाताओं जे दाताओं ने मारे विननती करवी पड़े छे कि भाई साब मने आजे तमारू नाम बोलवा दियो आज एतली छूट आपो एनो एकच जवाब हो एक के दासबाई अमें जे आ करिये छिए प्रभू ये अमने आ कार्य माटे आपेलू छे एनू छे नेना काम मा वापर ये छिए आ सात्विक दाताओं नी भावना थी आ गोवसाडा आजे आपने जे जोही रही आजिन आनो उजास या सात्विक दाताओं ना सात्विक दान थी छे अमारा नरेंद्रभाई गंगदेव गोवसाडा नी भूमी ना काण काण मा ये मनो वास्थे अर्थवाड याना पाँच दिवस नेवु वरस नी उमरे गोवसाडा ये आवी एकज बार काई मुझाता नथी नहीं काई मुझाता नहीं इस्वर कुरुपाथी बद्धू थाईरे से अने कोई पन कारिया आत्मा लेए अमारा पुझी बापुझी नरेंद्रभाई गंगदेव इकारियमा ये मनो योगदान होई होई अन्य होई एविज रिते अमरा जनकभाई पारेक बहरीन वाड़ा मुझी तो राजकोट पारेक भारतीय वाई पन बहरीन मां वह मोटा बिजनेस चे अटले बहरीन वाड़ा अपने बोलिये चीए बाकी तो आपनाच छे ए जनकभाई पारेक बहरीन थी ज्यारे आवे त्यारे राजकोट उत्री न पेला गौव साड़ा आवे हूं अटला वर्सों थी जो तो आऊ जू इ सवारे वित्रा होया यां दस वगे राजकोट गौव साड़ा महोई आवी पेला गाई माताना दस्तन करें पच्छी एक प्रस्ण दस भाई बदू बराबर चाले जह उनको बदू बराबर चाले जह तो पर्ण एने जे नकी कई रू होई ये अनुदान गाई माता माटे आपी नेज जाए आजे आश्रीमत भागवत सप्ता अगनान यगन निमीते एमने रुक्स्मनी विवानों मनोरत एमना परिवार्था की लखाई वो छे कारण एमने तियां जे लालन भी राजे छे ए लालन पुझिय दर्सन बवावाई पद्राईवाज आवाद जरे जनक भाई मने करी के दास भाई पुझिय जे जे आलालन भारतियां पद्राईवाजे अने एनो विवाखेल मनोरत मारे गउसाडा मा करूओ जे आजे जनक भाई नव लाख अने नव हजार रूपयानू अनुदान स्रीजी गउसाडानी गाई माते गाई माता माते रुक्स्मनी विवा प्रसंग माते गाई माताने चर्णे दरेल जे हूँ जनक भाई ने विननती करीश के आ अनुदान पुझिय जे जे श्रीना अस्ते आप मने आपो आप पदारो स्टेज उपर अमारा विजे बै कोटक आजे कहीं बाहर होवा थी आभिनसी से का पर सतत गाई मातानी चिन्ता कायम माते एक जवाद दास भाई आपनी गाई माता बदी सुखी जेने अठ्वाडियमा बे वार आवे तो बे वार बन गाई माता माते आपता जाए एक वार आवे पंदर दिशे आवे पाण काई कने काई कनुदान गाई माता माते एवी रिते आपता जाए अने एवी सुभे चाथी के आपनी गाय माता कायम माटे सुखी दिये ओमारा गौशाला ट्रस्टीमेंडलना प्रुदास भाई जेनती भाई नगदिया अने विनु भाई अनुदान फिकार करशे जनक भाई पारेख दास भाई वादकरियमने शराना करी के घणाबदा वर्षोति अमारे साथे जूडाई और या ब्रेजवसंत मंगल भवन इमना अनुदान थी सेंट्रली एसी होल आपने गौशालामा बनाएवो छे जे जनक भाई परिवार इमना पितास्टी प्रवदास भाई पारेख अने इमना मातुर्शी वसंत बेन नी स्मृतिमा इमना योगदान द्वारा सुंदर मजानों सेंट्रली एसी भवन अमारा पारेख परिवार द्वारा सिद्ध थे उचे अने आजे नुलाखने नुवजार रुपया सिरुक्ष्वणी विवा उपकरम में आप विन्योग करावी राची आप तो खुब-खुब आभार दास भाई निवदेन करिश इमना वक्त भेने आगलवधार शे दास भाई जनक भाई ना मोटा भाई स्री जगदिश भाई पन स्टेज उपर आवे और पुज्यस्त्री ना असिर्वाद प्राप्त करे मारा जिवन नो एक मनोरत हतो मनोरत ए मनोरत ए हतो के रमेज भाई दढूक स्री जी गव साड़ा आदे अमारी साथे जोडाई आ मनोरत केतला वरस नो तो वाद करू नव वरस नो मारो आ मनोरत हतो पुज्यस्री ना असिर्वाद थी स्रीमद भागवद सप्तान आयोजन थी रमेज भाई है अमने नवरात्री दरम्यान जे बहु मोटू आयोजन रमेज भाई करे जे ए आयोजन मा अमने बोलाई वा अमने स्रीमद भागवद सप्तानी रजुवाद करी मने कि काईवांदों निदास भाई में कि दू भाई रमेश भाई हमें प्रतिग नहीं लिदी छे के मड़वा जाओ पर मागवू नहीं मने कि उन तमरों छू स्री जी गौव साड़ा नो पांच लाख एकावन अजया रुपिया मुख्य मनोरती तरीके नमारा लखे लियो के अजी आपने जे करवानूचे नीतमर काले जाहर करवानूँ आज बोलता दी काले प्रभुये ने सूँ प्रेना करी ये अपने काले जाहर कर्ष्टू एमनी पासे थी जानी ने पर रमेश बाई जोड़ाई गया ने अदले अमने काईदे सर रमेश बाई पांख हुआवी गई अवे आग उसाड़ा ने विश्वस तरे पोचाड़वा मा दुन्या नी कोई ताकात अमने न रोकी सके खुब जानन नी बात एजे के जेनी अपेक्सा हुँद हमने बात करू ने तो मोलेस बाई उकानी अने हुँँ मरो बिजो मनोरता तो के मोलेस बाई गउसाड़ा आवे अने अमरी साथे जोड़ाई कराण के रमेश बाई मोलेस बाई अवा परम पवित्र गउसेवक मित्रो अमरी साथे ओई स्रीजी गउसाड़ा ने गरी माच अवे आमरा बेई मित्रो आजे अमारी साथे अईया अब मन्च उपर मोजूद थे त्यारे अमरा हरक नो पार न दिये अमरा हरक ने जोरदार दाड़ी होती बदाओ कान के नव नव वरसना मनोरत यारे स्री टाकोर जीनी कुरूपा थी ने पुझ्यस्री ना असिरवात्री पुरून थता होई त्यारे गउसाड़ाना आंगना मा आजे खरेखर अमने व्रज नो आनन मले मोलेस भाई रमेस भाई खरेखर आजे आपने बेहने साथे आ भूमी उपर जोया पच्छी हुँ मनोमन विचार दोतो के हवे स्री जी गउसाड़ाने विश्व लेवल नी संस्ता बनावता दुनियानी कोई ताकात न रोकी सके एज रिते आफरीकाना अमरा गंचियांबाई जोबन पुत्रा एपन पुद्रती बेदिवस पेलाज आवी अने पाचा आफरीका गया खुब खुब सुबे छाओ आ प्रसंग निमिते गउसाड़ाने अमने सोवने पाठवी जे दाताओ जे आपे छे अमरा खुजी बापुजी नरेंद्र भाई गंगदेवें किया छे के तमने उन एवी सगवर्ताओ उभी करिदो के इस सगवर्ताओने तमें साचवो इमाती उपार्जन करो अने रोजे रोज इमाती गउसेवा थाई तो दाताओ ना आ अभीगम ने कायम जाड़वी राखवा माटे स्रीजी गउसाड़ा ये बे भव्य होलनू निर्मान के रूचे बे भव्य होलनू निर्मान के रूचे आज जग्या माँ वरसना ओच्छा माँ ओच्छा साइठेक प्रसंग उताई जे लोको फुबज आनन थी स्रदा थी के गाय माताना सानिद्यमा अमारा संतानो ना लगना में करिये हमें पर परम भाग्य सारी थी एम बोली आ जग्यानो येवो सदूप्योग थाईचे एमाती जे आवक थाईचे ए गाय माताना निभाव माटे थाईचे पुणियानू भाथो बांदी अनी नुयुगल जीरे प्रभुतामा पगला मांडे छेने त्यारे एजोवा माते देवोपन पुस्पवुर्ष्ट़ रेचे केउडünk अजोड कारिया पोताला शंतानों प्रभुतामा पगला मांडे छेने एक पर गाय ओमाताँ नी दिव्यान पवित्र भूमि माँ आ अब नने वेवाई पक्षणा लोका यारे पोर्टा नो अभुभाव वियक्त करता हो उचे नहें त्यारे आपनेम ठाई चे के धन्याचे अमारा दाता हो धन्याचे अमारा दाता हो के जेने अवडी सगवर्ता आ संस्था मा उभी करी लाज्यारो लाखो लोकों ने प्रसंगो निमीते पण स्री जी गउसाड़ा मा आउता करी जिलाई अईया आवे कैक ने कैक प्रेणा थाई गउसत्वनी चीजों जेतली बने चे एक घर घरमा वपराई आप उन्यानु भातु अमारा बदा दाता हो ना भाग्यमाच जमा थाई धन्या छे आदाता हो आदाता हो सन्निष्ट दाताओ ना सहकार थी जे रिते संस्ता चाले छे ए रिते संस्ता ना गउसेवकार्य करो छे एक कार्य करो पाण कोता नी पूरी निष्ठा थी दिवस रात जोयाव अगर आ सेवा कार्य मा जोड़ाए राचे ए सवने पाण हूं आ तके मारा रदैनी भाव वनना करूँ थी समय नी मरियादा चे आजे अमें एक भावना लेई अने अमारा गोपाल नमकिन वड़ा भाई श्री विपिन भाई अने एमना परिवार ने निमंत्रन आपवा माटे कारण के एमना किस्ता माँ पने वू जतू जेम मौलेस भाई अने हूं सामसा में रहे चीए अने अटला वर से पुझ्यस्री ना आसिरवात थी मारों बनोरत सफ़र थी हो एवीज रिते विपिन भाई अने एमनो परिवार अमें निमंत्रन आपवा गिया अमारा निमंत्रने मानापी अने आजे गोपाल नमकिन परिवार विपिन भाई अने एमनो परिवार अत्रे पदाईरा छे आतके हूं एमनो आर्दिक अभिवादन करूछू खुब खुब धन्यता अनुबहुचू विपिन भाई अने आपना परिवार ना अगमन थी दतानी, रमेश भाई, मौलेश भाई, बावीशो खुर्सी में अठ्वाडिया पेला आ कार्यक्रम निमी ते आपड़ा रमण भाई भर्मोरा पाहें थी, मगा भी ली थी, क्या पैसा थाई त्यारे दैस, अमारा विनु भाई दतानी परम दिव से मने खाली एटलूज पुई क्या आजे काई चिंता नी रेखा देखाई नो, चिंता नी रेखा बिजी काई न थी, पैसा थाई बावीशो खुर्सी ली थी, नेनु विचारूज अब केम आयोजन करूँ, दसज मिनिट माँ सववा थेर्सो खुर्सी एने मने लखावी दिदी, पोताना मित्रमंडण मा अने पोतानी, अन्ने तीस मिनिट पछी एने मने एतलोट जवाब दिदो, कि आप बावीशो ए बावीशो खुर्सी नी जराई चिंता करता ने, इता ही जा है, हवे, अन्ने फूँ गणू, इस स्वार कोई ने कोई रूपे, इस जनकभाई मावे चे, अमारा पुज्या ये बापुजी नरंद्र भाई गंगदेव मावे चे, अमारा मोलेस भाई मावे चे, अमारा रमेस भाई धड़ुक मावे चे, अबदा इस्वार ना अंस, एने अंदर थी जागे चे, के तुम आ जाग, आए माता तारी राह जोवे चे, आ इस्वार नी अनोफिक रुपा जे, आ खुरुपा ने, हमें रोजे रोज मानिये चिये, आप सव आ अठ्वाडियो आ खुरुपा ने मानवा रोज बदारों, एवी हार दिक, विनम्र लागणी साते मारा वक्तव याने विरामा पूछू, वन्दे गव मात्रम आहता जाडिता गव मुत्रची किस्यकाने अमारी गव साड़ालना मेनेजिंग ट्रस्टी मानने भाईश्ची प्रभुदास तन्ना, गव विशे मानेको अभिवक्ति आमने आपी खुब-खुब अभिनन दन, विशेष आज ना ठाकोजी ना मनोरत विशे मा आपने अउग आपने सव दर्शन करीशू, सामें दर्शन खुली चुक्या चे, एज रिते आजे रात्री करम ने एक हणवी जा रहात, आ भगवत सत्संग अने दर्शन ने समांतर, ना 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 बे अमें डायरा ने हसायरा जेवा करेकमों, संत्वानी जेवा करेकमों आनी साथी जोड़ा आजे रात्री ना दस वागे आज मंच पर ती आपने सव वे माणवानों चे, सवरास्तना जानिता लोखास्यकार एवा राजूभाई गडवी ना मध्यमती, आजे रात्रे सव दस वागे डायरो हसायरो माणिये, सव मेमानों ने मारी हार्दिक अपिल चे कि बोजन उपरा सव पाचा आप मंदप मां गोठवाई जेए, आपनों सत्संसकत सत्र पुझेशी ना मधूर शीमु के आपर सवन करियाची, आओ, पुझे पास ती गोवर्धनेश्ची महदैशी ने अंदिवद्न करिये, हे प्रभू, हे विभो, आपनी वागधारा पुना प्रवाहित प्रवित करी अमारा करणों ने पवित्र करो पोजेपास ती गोवर्धनेश्ची महदैशी शिवन लभार्धी श्यकी जेए दास भाई ये गड़ू केतो होने इच्छा तो जी मुन धरायो ने यम था सामवड़तो रहू तमने खोब येमने पोताना मनोभाव अने येमना अनुभाव जे छे श्रीजी गउशाडाना माध्यम थी गउशेवा मानोव सेवा येम पन गउशेवा करें येमा मानोव सेवा आविज जाए आखु गाय विश्व माई छे अने खुब आनन थयो श्री जी गउशाडाना माध्यम थी शुशु परवृत्ति यो गणा बदा एमने मनोभाव बाळकों ने पढ़ाईया स्कूल थी बोलावानों आगरे राके छे नान पढ़ थी एने गउ महात्म विशे एने समझाए इवात माटे श्री जी गउशाडा प्रवृत्त छे घणी बदी वातों एमने करी अने घणू बदू एमने के तो बाकी छे उतों को रोद 10-15 मिनिट बोलो आप खुब भूत्व यहां आपणू जाता आपणू छे रोज मनो भाव एमना प्रगट करो अने खुब आनन्द प्रसंता गौँ सेवा माटे गौँ भक्त दासभाई एवा और एमनो भाव प्रेम और एमनी कडिती चुडाएला बधा ये वेश्नवो बस आवश्यक्त आजना स दास भाई नी छे गौँ दास होच एम कईस नेवा दास एवा थाई जया बधा बेगा बधा नी अंदर कि सोटका अब थोडुक पण नंचे आवी जशे तो आपणी गाय आपणू भारत आपणी संस्कृतियनु भविश्य बव उजवल छे खुब आनन्द प्रसंता आए मालेश भाई रमेश भाई एमना परिवार माटे पन खुब आनन्द प्रसंता आए अमारा आत्मिय जनक भाई अने एमने जे विन्योक करिऊ आज ना आ सुंदर दीव से आटला सुंदर स्थान उपर रुक्मन विवा ए प्रसंग निमित बनावी ने अने ठाकोर जी अमना सेव्य थया अने लालो आवडो मोटो ज देगियो लगन ज देगियो लगन ने अमना तो बहु माखण खोड़ा एवो तम्हें बहु माखण एकले भाव एवो ठाकोर जी ने प्रेमती ये बनने सेवा करे चे वातनों मने आनन्द छे अमना ज बहरेन त्यां प्रोग्राम हतो नेनी साथे आत्मियता थे ठाकोर जी पद्रावया ने ये प्रभुनी प्रेणा थी आपलू सुंदर योगदान मने खुब आनन्द ए वातनों थाए छे अवे पढ़णावानी व्यवस्ता चालू थेगे तो खुब आनन्द प्रसंत अव्यक्त करता ठाकोर जी बस आवा व जी गवशाडामा सामेचाली ने लोको आवी ने पोतानों सेवा भाव मनो भाव प्रगट करता हो छे आप मातानू महत्म छे आमा बीजु कई बव माता नी कृपाची बधाने खेचे अचे मिकर्षयती ती क्रिष्न तो गो यानी क्रिष्न, क्रिष्न यानी गो जैसे प्रसंगों ने आपड़े जोई एक दास भाई है कि दूख रमेश भाई जाते मीटिंग दी पची पाँ खावी गई वे पदे भाई बने गदें लगाण भी पाउघ भी पड़ेे वी कि दूख घंगों पाखत लगाण वी कानले चूथो डी बने बने आंद ले बने नन्न मोसो नं अपने बना अपने एक दसमा सकंथ मा तो अजी आपने क्या है विचारीलो तमे अपर पांग ही उपाए जे जे पन कथातो अनन्त छे थोड़ा थोड़ा प्रसंगों ने आपने लईने आगर वधिये आ प्रथम स्कंद मा परिक्षित जी महराजे ये जे कली पुरुष एनो निग्रह करे श्री महाप्रभुजी ये पन आग्या करी कि कली निग्रहो बहिर मुखे न करतुम अशक्य हा जे भागवद भक्त छे एज कली युगनो निग्रह करी शक्य है परिक्षित राजा भागवद भक्त छे कली युगनो निग्रह करे हो एटले अमुख स्थान जे प्रसंग आवे अमुक्स्थान एकली पुरुष्ण रहवा माटे आपी दीदार कि जाए पीडा थती दी गउने बड़त ने इना थी सहन्न थे भागवद भक्त काणके आ गाय बड़त धर्म छे जारे धर्मने पन हानी थाए भागवद भक्तों नुँ मन विलाप करे छे तलवार लईने आम लाकली पुरुष्ण ने मारवा माटे तईयार थे गया है इम कथा मा आवे छे गउनी पृत्वी नी रक्षा करवा माटे मने मने कुम्मंदास जीना पुत्र कुष्ण दास जीनू स्मरन थाए छे जेम गायनी रक्षा करवा माटे बड़त नी रक्षा करवा माटे धर्मनी रक्षा करवा माटे आम जे परिक्षित जी ये तलवार काडी इम तमे स्मरन करो कुम्मंदास जीना पुत्र पुष्टी भक्ती मारग मा वल्लब आचारियोनू इमना सेवकोनू बहुं महद योग पुर्दान निचे, गव सेवा मा, पुत्र कृष्णदास जी गायों नहीं सेवा करता, गायों ने चरावा लई जाए, तो गमान बदू साफ करे, तो हजारों ने हजारों गाये, नेमा एक वी भारी, विशाल काये सरूप, नेवा भारी भारी थने ना, इस बहुत धीमी धीम जाले, ने गाये पाच्छावर पाच्छावर ने ओली बदी आगर तो लो ए गाये ने हाकता हाकता साते साते कृष्णदास जी, ओली बदी तो खिरक मा पोची गई, आदीमे दीमे आले, त्याज सु तो यूँ पूछरी ना भाग मा ते गिराजी नी तरेटी मा, सीह आवे ललकार है, इसी एनी उपर जाए, एक गाये नी रक्षा करवा माटे सीही नो सामनो करे ओ कृष्णदास जीह, कि ताने कई पड़ी चाओ तु मारू सेवन का, तु मने मारू, जाए ललकार है, और सीही एनी उपर आवे छे, अने ओला गाये ने आम, एने हाकी ने एने खिरक सीथी दोड़ती एक खिरक मा वही गई, पोताना स्थान उपर, और आज सीह सीथा कृष्णदास जी उपर प्रहार करे ओ, गौ माता एनी रक्षा माटे कृष्णदास जीह, पोताना प्राण ना नोचावर करी तीधा, पोताना प्राण नी पन चिंता न करे, और ए समाचार जारे पुमन दाजिना ने ए समय भोपिनात जी ने अन्य जे कौँ भक्त हता, जारे गाये नू दूद काडता हता, दोहन करी रहा था, ए समय इमने शू जोयू, कि ए जे मोटी ए जे ब्रहद काय, एक जे गाये हती, एनू दोहन कोण करे जे साक्षात शिनाची बावा, और एना वाच्षडान ने लही ने कुरुशन दाज जी तिया उपा था, शिनाची बावा दोहन करी रहा था, एवा दर्शन एसमय गोवभक्त ने थाया, समाचार मढया कुमन दाज जी ने कि तमारा पुत्र है सीह ने मारे हो छे, सामबरता मुर्चित थाई गया, जारे खबर पड़ी आ समाचार मढया कि कुरुशन दाज जी ने दे तो त्या पड़े हो छे, पूछरी ना आगड, उसाई जी कहे एमना बोलो, एमने गाय नी रक्षा करता एमना प्राण ना नोचावर करया छे, और गाय एमना जीवने क्यारे आविर्थे छोडे जी नहीं, गाय एमन आपड़ा भगवा दियो एवा घणा एवा ठया के जिमने गौ माता माटे पुतानू समस्त नोचावर, प्राण नोचावर करी दिधो, गौ रक्षा माटे एवा सजाग हता, कानके भगवद भक्त छे, इवाज भगवद भक्त अहीं परिक्षित राजा, रक्षा माटे आ सन्ना त्यां थी आगयो हतो, ये मुगट धारन करता बुद्धी ब्रश्ट थाई, अने श्वमिक रुषी नो अपराद करें शुंगी राश्ची द्वारा इमने श्राप लागयो, साथ दिवस सातमा दिज से इमने तक्षिक द्वारा मृत की उत्रशे, आ समाचार परिक अने शुक्देव जी महराज नो क्या आगमन थोई, बाड़कोती बदा घेला आग मोटा मोटा केश घुम्राले, लंबी लंबी पुजाएं, शाल उरस्थवल, अने वाल शुक्देव जी महराज ये सभामा पदार्या, एमने जोईने पूरी सभाव भी थाई गई, अने द आस्तां डंटगे लगावी, आज जोडी अवे उभा छे, अने प्रस्ण करेया, बोलिए शुक्देव जी महराज नो क्ये जाए शुक्देव जी महराज टी जे, Syुक्देव जी महराज टी जए शुक्देव जीने सुन्द प्रश्ण करें आप परिक्षित राजाए कि हे गुरु वर्य मने ए बताओ कि जीवनु कल्यान शेमा छे अने बीजो प्रश्ण करें कि जेने मृत्यु सम्मी पोहे एने शुकरूँ जाई जो आ प्रश्णों ना उत्तर आपणा बधा माटे जानवा खुब आवश्यक छे करण के मनुष्य जन्म मेडवी ने आत्म कल्यान आपणे बधानु करवानु छे अने मृत्यु सम्मी तो आपणे बधा जैज रहा छे आ एक एक स्वास साथे जन्मनी साथे मिर्त्यु तरफ नी यात्रा आपणी प्रारम थाई जाएचे ए प्रश्ण साथे जो प्रथम स्कंद त्यांपून थाएचे ने द्वतिय स्कंद साधन लिला अंतरगत क्षण भंगूर जीवनमा भगवद युक्त कई रिते थवू एना सूसू साधनों छे इस साधनों नी रूपण आत्वितिय स्कंद मा कर्यू एटले आत्वितिय स्कंद साधन लिला कहँ आने ज्यान लिला पण कहवाएचे अने शुक्रेव जी कहेचे कि राजन आक्षण भंगूर जीवनमा भगवद युक्त थवाना त्रण साधनों इमने बतावया श्रवण किर्तन अने स्मरण त्रण साधनों नी रूपण कर्यू अने आ साधन लिला अंतरगत अश्टांग योग नू वण्ण करवा मावियू अने अने च्टांग योग थ्वारा भगवद प्रापति नेक भुषिष्ट मारग शुक्देव जीवे परिक्षिद जीन न बतावयो छिटा असनो जिता स्वासो जिता संगो जिता इंधरिय हृ합 आघ यदा सनो अम चे शित्य ऐस्थक्हां कैरेज्ग कट्षित जी महराजिशुकैडेव मारे श्ुकधर जी ने वंदन करियो पड़ासर उसी ए सभा मा बेठा हाता है पिता मा है एन्नू वंदन करियो अने शुक्देवी जी कहे चे के राजान जे वो प्रश्ण सुष्टी सर्जन न तमने थेयो एवो जे प्रश्ण एक वार नारत जी ने थेयो अतो ब्रमाजी ने पूछियो अने ब्रमाजी ये जे नारत जी ने कहियो ये हूँ तमने कहुँच पिता सुष्टी सर्जन न अइधिवास्तम वंदन करियो ब्रमाजी ये कहियो के ब्रमाण रुप ए एक अंड सहस्त्र वर्शस निर्जिव रूप ती जल्मा हातू त्यारे भगवाने एप ब्रह्मान्ध की अंडव विद्न थैए यहमाथ एक विराट पुरुष प्रकट थैए शुष्टि शर्जन नावी माथे भर्मा जी प्रकट थैए कमल प्रगट थे युँ, कमल माती ब्रमाजी प्रगट थेया पच्छी ब्रमाजी ने भगवाने सुरुष्टी सर्जन नी आगया आपी त्यारे ब्रमाजी कहे चे के प्रभू सुरुष्टी सर्जन नो कारे करू इन पुर्व मारी अंदर पढ़के कि योगिता हो भी जो ये चार वस्कु ब्रमा जी ये मांगी भगवान पास से एक तो भगवान पराओ ग्यान आपना अवतारों नो ग्यान कराओ क्रिडा ग्यान सिक्षा ग्यान जे कार यानि आप मने आगे आप पोछो इना ती अत्रिक्त मारी बुद्धी न जाए और गर्वा भाव कि मारी अंदर एहंकार न वाव है कराण के मनुष्या जे थोड़ू कहीं करे ने अभिमान इन अंदर तरत आवी जे तू हो जे कि यह मैंने कीया यह करूओ आपकर मॉट सृष्टी सर्जन मारी अंदर अभिमान आव्यों तो लेकि भगवा ने ब्रभ्माजी anar ऑंसा कर आव्या भृ ब्रजन दर्शन कर आव्या अने ब्रज् plasterage नी अलोकिक आदिदेवी सृष्टी जोईटि इने ब्रभ्मा जी कृतार्त भागवत है आने केहवाया उए लागया प्रभुहू चाहु तो पड आवि सुष्घीी दूने करी शकू को पैए हो चत्म शलोकी भागवत द्वारा को चार्म की नके वाज लाइचे आखा चतुव श्लोकी भागवत भागवााने आ प्रमा जी ने आपिउने आ जविशत्र tailored आघवत कि ये चार नव ने चारोकमा प्रम जगत जीव अने माया वेदानत मा और चार् विशय आवे चे ब्रह्म शूचे, जगत शूचे, जीव शूचे, और माया शूचे. खुब इटलो इंट्रेस्टिंग आ विशय चे वेदान्त नो, आपनी बासे समय नो अभाव चे, बण आ चार्ष लोक बहु महत्वना चे. आपने चार्ष लोकों ने जोईए शंक्षिप्तमां। नप्रतिये तचात्मनी नड्रिदाध्याद्मनु मायां। यथा मासो यथातमह। यधा महंति भूतानी, भूते शच्चाव चेश्वन्तु, प्रविष्टान्य प्रविष्टानी, तधा तेशुन तेश्वह, एताव देव जिग्यासु, तत्वजिक्यासुनात्मनह अन्वयव्य तिलेकाप्याँ, यद्ष्यात सर्वत्रस्मरुवदाँ, अ़ववासुलेवादेश्वृ ब्रम्म क्या है? ब्रम्ब ना त्रोण सुरूप हिया बताव्या माया विद्या अविद्या बे प्रकार नी माया पंच परवा एव मायानु निरूपण कर्यू आ जगत ना अभिन्न निमित उपादान कारण ब्रम्म छे अने भगवाना जे सच्चिदानन्द स्वरूपधी आ स्रुष्टी नो सच्चिदानन्द ने आविरभाव अने तिरूभाव ने लिएने आ जगत ने जीवनी रचना करे छे भगवान सच्चिदानन्द स्वरूपधी जारे भगवान पोताना माती चिद अने आनन्द अन्षिने तिरोहित करे छे तो भगवान ना सद अन्षिती जगत उपन आप प्रकार दी भगवाना स्रिष्टीमा विहार क्रिडा करवा माटे आप लीला विहार करे छे शी महाप्रभुजी निवन्दमा आज्या करी नमो भगवते तस्मई कृष्णा याद भुद कर मडे रूप नाम विभेदेन जगत त्रीड तीयों यता खुबज महत्वनो आ विशय छे आने उपर विस्तार करवा जाईये तो घणो समय लागे तो ब्रह्म शू जगत शू जीव अने माया ए विशय उपर प्रकार शे ब्रह्मा जी ने करावे ओ ए ब्रह्म दस प्रकार नी लीला करे छे अत्रसर्गो विसर्गष्च स्थानम पोशन मुत्तयह मनवंतरे शानू कथा निरोधो मुक्ति राश्रय आ प्रह्म दस प्रकार नी लीला सर्ग विसर्गष्थानम पोशन मुत्ति मनवंतरे शानू कथा निरोधो मुक्ति राश्रय आ दस प्रकार नी प्रभूनी लीला छे जे त्रीजा स्कंधी लईने बारमा स्कंधु सुथी बतावे छे अने एज दस प्रकार नी लीलानू वर्णन त्रीजा स्कंध थी प्रारम बधाये छे जेने सर्ग लीला कहवाये छे ज्यां स्रुष्टी सर्जननी वाद आवी ए स्रुष्टी सर्जननमा मैत्रे रुशी अने विदूर्जीनों समवाद आवे छे जे त्रितिय स्कंध नतर कहतावे छे अने ए समय नी वाद चे शुगदेव जी पड़ कथा आमा त्रिजा स्कंध माव वेंडन करे छे कि भगवान शांती दूत बनीने जारे हस्तिनाप पूर गया पांडवोन एमनों अधिकार आपकानी बात करी परन्तु दूर्यों तो ने राजी न थेयो अने पछी त्यांती भगवान विदूर जी सुल्भा जी ना घरे पधा रेया एमना मनोरत पूर्ण करेया विदूर जी ने समाचार आपया के युद्ध थशे समाचार आपया आप तो द्वार का पधारए यह जाए ठीवी विदूर जी दत्राश्न ने नीती समझावा माटने करे चैंपकर उतु न मान्या थिक्शे पंद शस्त्र ने बदु तेया छोड़ी ने इमनी पतनी साथे ॥िर्थ यात्रा करवा माटने जाए जाए फिर पन दादाजी आग्या करी यती ब्रज ये तो ठाकुर्जी नुगर छे समस्त तिर्थ त्या निवास करे छे एवी ब्रज भूमी मां जारे आव विदूर्जी पहुंचे या तो एवी भूमी मां कोण मणे धागवद भक्त मणे तो उधाउजी त्या इमने मणी अगे जी ने घणी बदी बाल लिलाओ विदूर्जी ने समढ़ाव। भग्वान ना सुधाम पधारवाना समाचार आपया एवी विदूर्जी ने खुब दुख थयो उधव जी कहिए कि प्रभू जारे सुधाम पधारी रहा ता त्यारे विदूर्जी आपने याद करया विद आग्या करी आपे। त्यारे उधव जी कहे छे कि विदूर्जी भगवाने आपना माटे एक सुभ शंदेश सत्संग नी आग्या मेत्री रुशी पासे के इक संदेश छोड़ेो छे आप मेत्री रुशी पासे जाओ इन ने मोड़ो और उधव जी थी आग्या लेने सीधा विदूर्जी मेत्री रुशी पासे जाए छे अने मेत्री रुशी ने जईने मड़ी ने सुन्दर प्रश्ण करेओ स्रुष्टी सर्जन कई रीते थे विदूर्जी ये प्रश्ण करेओ अने पची स्रुष्टी सर्जन नो इतिहास मेत्री रुशी विदूर्जी ने कहे छ ब्रह्माजी प्रगट थेया मन थी भगवान नो ध्यान धर्यू थल चर्क खेचर आकाश मा उड़ा वड़ा जमीन मा चालवा वड़ा अनेक जीवों नी रचना ब्रह्माजी ये करी तोपन संतोष न थेयो अने पची आगड जेता एमनाज शरीड ना बेभाग थेया एक यु मनू सत्रुपा कहवा लागया है पिता आप आज्या करो चो प्रजा प्रगट करीए स्रुष्टी प्रगट करीए पड़न्तो शुष्टी ने रेवान न स्थान ये तो प्रित्वी छे अने प्रित्वी नो हरं करीनो लो राक्षस लही गए गए एँ पेला पrickवी तो स्ति प्रिथवी ने उपड़ी त्या जोलो राक्षस आवेओ भगवाने उधार करेओ अने प्रिथवी ने प्रम्मांडमा सुरक्षित स्थापित बोलिये श्रीवरा भगवान की जये अने ए मनु सत्रुपा एमने त्या बेपुत्र थया उत्ता अनपाद अने प्रियब्रत अने त्रण कन्याओ थाई आकृति देव हुति अने प्रसूति अईया पची विदूर जी मेत्रई ने प्रश्न करेओ ओलो राक्षस पोण हतो पची एनों परिचे आप्यों के हिरण्या आक्षले हिरण्या कशिबू कईरी तेन श्राप लागयो एक अथानू वण्ण अईया करवा माव्यो आ मनुना पुत्री देव हुति नो विवाह करदम रुशी साथे थयो अने नवधा भक्ती सरूप नव कन्याओं थयी अने माता देव हुति थी सांकि शास्त्र प्रवर्त करवा माटे कपिल सरूप थी भगवान प्रगड थयो बोलिये श्री कपिल भगवान कीजे करदम रुशीये जोयू के ज्याएक पुत्र थया छे इमझे सन्यास ग्रहण करेओ अने हवे माता कपिल भगवान ना शरण मा आवी पुत्र भावन रात्ता महात्म ज्यान पूर्वक बुद्धी राकी न सुन्दर प्रश्न करेओ संसार मा साचु सुख क्यां छे आनंद क्यां छे अने पची क्यारे कपिल भगवान ने माता देव उतीनो सुन्दर सत्संद धयो जेने कपिल गीता कहवाए छे भग्ती कोने केवाए भग्तीनु स्वरूप शू छे कया प्रकार्नी भग्ती थी भगवान प्रसंद धाए छे सात्विक राजास तामस त्रण प्रकार्नी भग्ती बतावी ने एमाती चोथी भग्ती निर्गुण भग्ती ये सरवोत्तम भग्ती छे निर्गून भक्ति नी प्रधान ता कपिल भगवान ने बतावी अनी ये निर्गून भक्ति दी भगवान प्रसण धाय छे संत भग्तोँना लख्षण शूँ छे सोलह लख्षण बतावया तेते क्षवाह कारूनि कह सुर्य दाह सख़े वेश्नवना लक्षण नू निरूपन करूँ अने पछी जे स्थान उपर देव हुती नू मन शांत धयू माताने सिद्धी मड़ी सत्संग ना मात्यमती ए मात्रु गया सिद्ध पूर अने पछी माताने आशिर्वदापी ने कपिल भगवान संगम तेड़त पूरब की ओर त्या पधारेया अने स्वागत सागर येमनों स्वागत कर्यू आजे पण अपने गंगा सागर ने त्या जईए कपिल भगवान उंसंदर मंदीं छे देगया है शेमने दर्शन करया हसे कपिल गीता नी फलश्रुती बतावी कि जे आग कपिल गीता नू श्रवन करेचे ए वक्ता श्रोता ना समस्त पाप नश्ट भाएचे आओ तृतिय सकंद विरामकरी ने चतुर्त सकंद मा प्रवेश करिए चतुर्त सकंद धर्म अर्थ काम मोख्ष चार प्रकरणों मा श्री महाप्रवुजिया चतुर्त सकंद ने विभाजित करियो विसर्ग लिला बतावी विसर्ग नो मतलब सर्ग एटले सर्जन अने विसर्ग एटले विशिष्ट प्रकार नों सर्जन भगवाने करिए इस सर्ग विसर्ग लीदा चतुर्त स्कंद धर्म प्रक्रण मां दक्ष यग्यनी कथा आवे छे ए दक्ष जारे प्रमुक बनी गयो एने अभिमान आवे अने शिवजी नू अनादर करियो यग्यनो भागनो आपे ये समय जे दिव्य यग्य थेयो सतिय आत्म दाहा करियो कि शिवजी ने ग्रोध आवे शिवजी ना ग्रोध ती दक्ष यग्यनो भिद्वन सथयो कि अधिवता देवताव ये शिवजी ने स्तांत करिया स्तुति करी ए कथा नू वर्णन करियो कुप सुन्दर कथा चे एनी फलश्रुती एनू सार जो समझी संक्षिप्त मां तो ध धर्म प्रक्रण मां दक्ष यग्य आ दक्ष यग्य करियो पने यग्य सफल न थोयो कारण के अभिमान मां आवी ने करियो अधिकार्णी भावनाती करियो कोई पन कार्य सद कार्य वेश्ण वो जो अभिमान मां आवी ने कर्शो तो एनू फल क्यारे मड़तू ना थी ए बंदन करवा मावियू और खुब सुंदर प्रच्छुलित अथा उत्तानपाद राजा एनी बेर आणी शूनिती अने सूरुची सूरुची नो जे पुत्र ये उत्तम नो जे पुत्र ए द्रू अने ए दुरूल जआ पिताना खोड़ामा बेष्वा जाई गया छे ए समय इसुम अलुछी हमगा झाल घसालत ने का तरो धारे पिताना खोड़ामा बेष्ववी तो झाल Εलागा पहे नhost not प्र種र न प्रसंत्द थाय दो करना वर्दान उत्यों के आंट जेच्ट ह WennSauru's जन्म थाए त्यारे तु ये सिंगासनु पर बेसे सब्सु दुरू दानो चार पांच बरश्च नेनी उंब्र रडवा लागे और सुनिती पासे आवे और सुनिती इनने शान्त्वना आपी बेटा आमा रडवानी कई वात निती आ उप्वेश्ट हुए तन्य नो आपी शकी आतारी माता सुरू ची यापी शा शाची वाच्छे आश्रेड थे दिव्य तप करिये इमाज आश्रेड नि सार्थकता अच्छे बेटा तु वनमा तप करवाजा आने माता ना आशिरवाद लाहिने दुरू जी वनमा जाए छे ए जिसमें नारजी परिक्षार्थ त्यां स्प्रीब मंत्रे の झाऴें ॹाहीर, वास दीव है संतर मंत्रों जब कर Maps टारी उपर जल्दी कृपा कर शे गुरुणी आज्याप्रमाणे द्रू जी सिद्धा मधुवन मा जाई छे अने एक-eक मास मा संकल पुले छेए छो मास पूरा थया अन गुरू ना बदावेलों जे मंत्र छे ओम नमो भगवते वासुदेव आयए ओम नमो भगवते वासुदेव आया ये द्वादसाक्षर मंत्र द्वारा गुरुनी कृपा थी जो मासमा भगवाने इमने दर्शन आपया अने वर्दान मांगवानू कहो त्यारे द्रुव जी कहे चे के प्रभु हूं तो एकज आप थी वस्तो मांगो छू के सदा भगतो नी वाणी मारा कानमा पड़ती रहे कानके भगतों नी कृपा थी जो प्रभु मने आपना दर्शन थे रहा चे पड़ भगवान नी इच्छा कई अलग हती भगवान एवी इच्छा रागता था क्या धुरु राजा बने कानके राजा जारे भकती निष्ट होई छे धर्म निष्ट होई छे तो एना राज्य मा प्रजानु कल्यान थाई छे, ए राष्ट्र सुखी बने छे, एटले भगवाने ने राज्य वालक नी आग्या आपी, राज्य स्विकार करवानी आग्या आपी, घणा वडशो सुधीतु राज्य करशे ने पची एक द्यव्य विमान तने लेवा माटे आउशे, अने तारा म आटेक दिव्य धुरू लोक नी भगवाने निर्मान करयू कि जैनि सबत्रिशीपन प्रदक्षीना करे। तो एवू स्थान जे कोई ने नम मलियू, एवू स्थान धुरूने मलियू, धुरू लोक मलियू, जैनि सबत्रिशीपन सदा परिक्रमा करता हो इस चो, शो मासमा मोटा मोटा विद्वानोंने प्रश्न थेई गयो कि हजारो युगो थी घणा लोको तप करेचे तो उपन भगवानी आवी कृपा नाथी धती आ द्रूजी उपर भगवानी केविर्थ सहज कृपा थेई गयी एनो उत्तर आपड़ा शी महा प्रभुजी आपे छे कि आ द्रूआ पर आश्रा भिष्ट दे के आ द्रूजी यमना जीनो आश्रे लिधो यमना जलनू सेवन कर्यू ब्रज नो आश्रे लिधो अने जे जिव ब्रज नो आश्रे ले यमना जीनो आश्रे ले तो एनी उपर ठाकोर जी तो सहज एनी उपर कृपा व्रिष्टी करता जो तो आप ब्रज घुमीनु महीमा छे आ यमनाजी नी कृपाज तो शियमनाजी नी कृपाज दि द्रूजी ने ठाकुर्जी ना दर्शन थेया आपने पन शियमना महाराणी ने आजा तृतिय दिवसना सत्र अंतरकत शियमनाजी ने आपने बदा विन्ती करता जाई है शियमना महाराणी के अमें पन आपने एज विन्ती करिये के अमने पन प्रजबावास मड़े अने परितिया दपव बे अजार अधार ब्रचुरासी को कर गए यम्ना जी दी कृपा यम्ना नू कामज खेचुरूँ छे के जे ठाकुर जीने मड़ाव है ये शी यम्ना जीने भुली जात तिन सुधिकरी देद प्रेम के फंदते कही जु राखे जहां ये पठावे वहां वे धावे ये सी अमारी श्रीयम्ना जी है तो आओ आपने श्रीयम्ना जी देविंति करिये के श्रीयम्ना जी जेवीक्रुपा गुरू हे जट्तों उपर आपको रोखे जही वीक्रुपा हमारी उपर करो अने अमने पन प्रजुमा वास धाये ब्रज वासी अमे बनिये अन्या शी रहवण प्रहुपुलेश जे प्रजियात्रा जे ये ब्रज यात्राना सहभागी अमें बदा बनिये एज भाव प्रकट करता आओ यमनाजी ने आपने मदा स्तुति करिये धन्य श्री यमुना क्रपाकरी श्री कोपुल प्रज सुख आप